हेलो दोस्तों, मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल KayaKriti में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको इम्यून सिस्टम यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को कैसे मजबूत किया जाए इसके बारे में बताऊंगी। दोस्तों, हमारे शरीर की छोटी-मोटी ऐसी कई बीमारियां होती है जिससे हमारा शरीर खुद ही निपट सकता है, लेकिन अगर हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है तो बीमारियों का असर जल्दी होता है और ऐसे में शरीर कमज़ोर हो जाता है और हम जल्दी-जल्दी बीमार पड़ते हैं। खराब इम्यून के कारण सर्दी, खांसी, मसूड़ों में सूजन, मुंह में छाले, डायरिया जैसी बीमारियों का सामना हमें बार-बार करना पड़ता है। अगर इम्यून सिस्टम या रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत रहता है तो ये कई तरह के बैक्टीरिया संक्रमण और फंगल संक्रमण से सुरक्षा प्रदान करता है और हमें बीमारियों से बचा कर रखता है। दोस्तों, रोग प्रतिरोधक क्षमता के कमज़ोर होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे वजन का कम या ज़्यादा होना, शरीर में पोषक तत्वों की कमी होना, धूम्रपान या शराब का अधिक सेवन करना, दर्द दूर करने वाली दवाइयों का अधिक सेवन करना, शरीर के साफ सफाई का ठीक से ध्यान नहीं रखना, ज़्यादा टेंशन या स्ट्रेस लेना, नींद का पूरा ना होना, शरीर को आराम ना देना, खाना बनाने से पहले और खाना खाने से पहले अच्छे से हाथ को साफ ना करना, शारीरिक श्रम का अभाव होना। इन सभी कारणों से हमारा इम्यून सिस्टम यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर हो जाता है। दोस्तों, आजकल हवा में कई तरह के बैक्टीरिया और वायरस मौजूद होते हैं जो कि सांस लेने के दौरान हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। अगर हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत नहीं रहता है तो हमारा शरीर जल्द ही बीमारियों के चपेट में आ जाता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि किन खाद्य पदार्थों को खाकर हम अपने इम्यून सिस्टम यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत कर सकते हैं। तो सबसे पहला है कच्चा लहसुन। कच्चा लहसुन खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता या इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में सहायता होता है। कच्चा लहसुन में एलिसिन, जिंक, सल्फर, सेलेनियम और विटामिन ए एवं ई पाया जाता है, जो हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इसके लिए आप रोज़ सुबह खाली पेट कच्चे लहसुन की दो कलियों को चबाकर खाइए और फिर पानी पी लीजिए। ऐसा करने से शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि होता है और हमारा शरीर बीमारियों से बचा रहता है। विटामिन डी। विटामिन डी हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। विटामिन डी हमें रोग से लड़ने की ताकत देता है। इसके साथ ही ये हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए और दिल संबंधी बीमारियों को दूर रखने में भी सहायक होता है। इसके लिए आप रोज़ सुबह आधे घंटे की धूप जरूर लीजिए।
कच्ची हल्दी कच्ची हल्दी का सेवन भी रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि करता है। कच्ची हल्दी में मौजूद करक्यूमिन नामक कंपाउंड हमारे शरीर से सारे विषैले पदार्थ को बाहर निकाल देता है। इसके साथ ही हल्दी में vitamin K, vitamin C, potassium, calcium, copper, iron, zinc, protein एवं फाइबर पाया जाता है, जो कि हमारे शरीर के लिए एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगस, एंटीसेप्टिक और एंटीऑक्सीडेंट के रूप में काम करता है और हमारे शरीर को बीमारियों से बचा कर रखता है। इसीलिए रोज़ाना आप कच्चे हल्दी का सेवन ज़रूर करें। आप रोज़ सुबह खाली पेट एक गिलास गुनगुने पानी में चुटकी भर हल्दी पाउडर डालकर पी सकते हैं या फिर आप रोज़ हल्दी वाला दूध पी सकते हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में आयुर्वेदिक उपायों में शतावरी, अश्वगंधा, तुलसी, शिलाजीत, गिलोय, मुलेठी का उपयोग भी फायदेमंद होता है। विटामिन सी संक्रमण रोगों से सुरक्षा और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए विटामिन सी का सेवन फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए अधिक से अधिक खट्टे फलों का सेवन करिए। नींबू, आंवला और संतरा में पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। शरीर को स्वस्थ रखने और रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि करने के लिए योग और एक्सरसाइज करने से फ़ायदा होता है। इसके साथ ही योग और एक्सरसाइज करने से ये हमारी बॉडी को डिटॉक्स करने में भी उपयोगी होता है। दालचीनी दालचीनी का सेवन मधुमेह को नियंत्रण करने के साथ साथ शरीर की इम्यून पावर को भी बढ़ाता है। इतना ही नहीं, कैंसर से बचाव के लिए भी दालचीनी का सेवन फ़ायदेमंद होता है। आप दालचीनी का सेवन चाय या काढ़ा के रूप में कर सकते हैं या फिर चुटकी भर दालचीनी का पाउडर आप दूध में डालकर पी सकते हैं या सूप या सैलड में स्प्रिंकल करके भी आप दालचीनी का सेवन कर सकते हैं। अलसी अलसी में ओमेगा थ्री और फैटिक एसिड होता है, जो कि हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। इसलिए रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए अलसी का सेवन भी फ़ायदेमंद होता है। दही का सेवन भी इम्यून सिस्टम को बढ़ाने में मददगार साबित होता है। दही में भरपूर मात्रा में vitamin B six, B twelve, vitamin D, calcium, protein, iron, lactic acid एवं जिंक पाया जाता है। इसलिए दही का सेवन भी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में सहायक होता है। इसके साथ ही यह पाचन तंत्र को भी ठीक रखता है। बादाम, रोज़ाना पाँच से छः बादाम का सेवन भी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। बादाम में मौजूद विटामिन ई शरीर में प्राकृतिक तौर पर पाए जाने वाले सेल्स को बढ़ाने में मददगार साबित होता है। इसीलिए रोज़ाना बादाम का सेवन भी फ़ायदेमंद होता है।
ग्रीन टी और ब्लैक टी दोनों ही इम्यून सिस्टम के लिए फ़ायदेमंद होता है, लेकिन एक दिन में एक से दो कप ही पिए, ज़्यादा मात्रा में इसके सेवन से नुकसान हो सकता है। मोटापा अधिक या कम होना भी इम्यून सिस्टम को कमज़ोर करने का एक कारण हो सकता है, इसीलिए वेट को नियंत्रण में रखना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, इन घरेलू उपायों को अपनाने के साथ साथ आप अधिक से अधिक हरे और पत्तेदार सब्जियों का सेवन करिए, जिसमें विटामिन सी एवं ई एवं ज़रूरी पोषक तत्व पाया जाता है, जो कि हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करने में सहायक होता है। इसमें आप अधिक से अधिक पालक, ब्रोकली, खीरा, नींबू, संतरा, आंवला, मशरूम, लौकी, इन सभी का अधिक से अधिक सेवन करिए। इसके साथ ही अच्छी नींद लीजिए, योगा एवं एक्सरसाइज ज़रूर करिए। एक दिन में 10 से 12 गिलास पानी ज़रूर पीजिए और वज़न को नियंत्रण में रखिए। और नवजात बच्चे के लिए माँ का दूध बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, ये उन्हें बीमारियों से बचा के रखता है। तो अगर दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नमस्ते।